तो चलिए बच्चों, आज के टॉपिक में अपन साइंस के अंदर सर्किट डायग्राम वगैरह के बारे में समझते हैं थोड़ा सा। सर्किट डायग्राम में कौन-कौन से आ, जो मटेरियल वगैरह यूज़ किए जाते हैं, कौन-कौन सा डिवाइस यूज़ किया जाता है, तो उनके सिंबल वगैरह जो हैं आज अपन वो देखेंगे थोड़ा सा। तो जैसे मैंने आपके लिए ये बना रखा है सिंबल, आपके दिख रखा होगा आपको। जैसे इलेक्ट्रिक सेल हो गया, तो इलेक्ट्रिक सेल को कैसे शो करेंगे, तो उसका सिंबल दे रखा है ऐसे करके, पॉजिटिव साइन की तरफ थोड़ा बड़ा और नेगेटिव साइन की तरफ थोड़ा छोटा, ऐसे करके इसको शो करना है। यानी मान लो अगर कभी आ जाएगी ये जो सिंबल है किसको रिप्रेजेंट करना है, तो आपको लिखना पड़ेगा वहाँ पर किसका सिंबल हो जाएगा आपका, ये इलेक्ट्रिक सेल का, ठीक है। बहुत बेसिक है और ये सबको आना चाहिए। जैसे मान लो और दे रखा है कि आ, कोई बैटरी हो गई जिसमें बहुत सारे सेल अगर कॉम्बिनेशन में, अब अकेली बैटरी नहीं है, बहुत सारे सेल अगर कंबाइन आ गए तो फिर एक सेल हो गया, फिर सेकंड, फिर थर्ड, ऐसे करके उन सेल को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक। या थर्ड वाला दिख रहा है आपको, जैसे प्लग की और स्विच ओपन, यानी जो की है वो क्या ओपन है, तो क्या हो जाएगा, ऐसे सिंबल करके वो क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा, बस यहाँ पर कोई नहीं रहेगा वो। तो इस कंडीशन में अपन क्या बोलेंगे, ओपन है। मैंने आपको पहले बताया था कि स्विच क्या हुआ, यहाँ पर ओपन हो गया। पर अगर ऐसा आ जाएगा और बीच में डॉट अगर ऐसा आ गया तो आपका स्विच क्या हो गया, वो क्लोज्ड हो गया। क्या हो जाएगा, वो स्विच क्लोज्ड हो जाएगा, ठीक है। तो दिख रहा है यहाँ पर स्विच यानी क्लोज्ड है आपका, ठीक है। या अगर कोई वायर अगर जॉइंट होगा तो इस तरीके से होगा। वायर जॉइंट होता है ना, अपन घर पे देखते हैं, मान लो जैसे एक वायर चल रहा है और इससे एक और वायर आके जोड़ देते हैं अपन, एक और वायर आके जोड़ देते, तो इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका क्या होता है, तो उसको ऐसे करके और ऐसे करके सिंबल से शो किया जाता है। इस सिंबल को अपन क्या बोलते हैं, अ वायर जॉइंट, यानी यहाँ वायर से बहुत सारे वायर अटैच में है, ठीक। पर अगर मान लो बहुत सारे वायर ऐसे नहीं होके अपन और भी देखते हैं कि जैसे एक वायर जा रहा और एक वायर इसके टच नहीं होते हुए कहीं इससे दूर जा रहा है, होता है ना कि एक वायर इन एक वायर ऐसे, तो अब इसे इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, तो उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका भी, जैसे मान लो एक वायर तो जा ही रहा आपका, अब एक वायर इसके टच नहीं होते हुए इसके ऊपर जा रहा हो, इसके साइड में निकल रहा हो या इसके ऊपर हो जा रहा हो, तो उसको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे इस तरीके से यूँ, यानी उसी वायर क्या कर रहा है, एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, एक दूसरे से ज्वाइंट नहीं है, ये एक दूसरे के ऊपर है। तो लिख रखा है वायर क्रॉसिंग विदाउट ज्वाइनिंग, यानी वायर जो है क्रॉस कर रहा है विदाउट ज्वाइन किया, तो इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका ऐसे। तो ऐसे बहुत सारे सिंबल, जैसे इलेक्ट्रिक बल्ब का सिंबल ये आपका हो जाएगा, रेजिस्टेंस का सिंबल क्या हुआ ये इस तरीके से, रेजिस्टेंस क्या होता है मैं आपको आगे समझाऊंगा, वेरिएबल रेजिस्टेंस का या रियोस्टेट का सिंबल ये दे रखा आपको। तो ये ऐसे करके सारे बहुत सारे सिंबल वगैरह है। तो ये आप अपनी फेयर कॉपी में ज़रूर ये सारे सिंबल बनाएगा। मैं आपको जब होमवर्क वगैरह भेजूंगा तो इसकी फोटोग्राफी डाल दूंगा। ये आपकी जो एनसीईआरटी की बुक है उसमें ये आपको ट्वेल्व पॉइंट वन करके एक टॉपिक है, वहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सिंबल अपनी फेयर कॉपी में ज़रूर बेसिक में बना लीजिएगा, ताकि कभी आ जाए कि कौन सा सिंबल कौन सा होता है, या लिख दे कि स्विच सर्किट के सारे सिंबल रिप्रेजेंट कीजिए डायग्राम के साथ, तो फिर ये दोनों आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बेसिक आपका स्विच वगैरह के बारे में है, तो ये थोड़ा सा सभी कंप्लीट कीजिएगा। इसके बाद आज अपन नेक्स्ट टॉपिक क्लियर करेंगे, और नेक्स्ट टॉपिक है आपका वो है Ohms law. कौन सा law? Ohm's law. Very very important topic आपका Ohms law. आज अपन इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ेंगे। तो Ohms law बारे में पहले थोड़ा बुक का देख लेते हैं, फिर मैं आपको पढ़ाऊंगा क्या होता है, कैसे क्या होता है, ठीक है। तो Ohms law के ऊपर दे रखा है, जैसे ये पढ़िए, in 1827 a German physicist sir Georg Simon Ohm, यानी 1827 में जो जर्मन साइंटिस्ट आपके जर्मन फिजिसिस्ट, और उनका नाम क्या था, जॉर्ज साइमन ओम, इन्होंने क्या करा कि एक रिलेशनशिप डिफाइन करा। इन्होंने क्या बताया, एक रिलेशनशिप बताया, और किसके बीच में रिलेशन बताया इन्होंने, तो इन्होंने बताया वोल्टेज यानी वी और करंट, इन दोनों के ऊपर एक रिलेशन उन्होंने फाइंड करा कि दोनों में रिलेशन क्या होता है, वोल्टेज आई, वोल्टेज वी और करंट एक दूसरे पर रिलेशन क्या होता है। जैसे मान लो कोई सर्किट अपन बनाते हैं, सपोज करो, और इस सर्किट में यहाँ पे मैं मान लो, बल्ब लगा देता हूँ ऐसे करके, ठीक, और अगर यहाँ से अगर सप्लाई दूँ मैं तो यहाँ से वोल्टेज फ्लो होगा, तो इस वोल्टेज के अकॉर्डिंग इसमें करंट कितना फ्लो होगा। मान लो जैसे मैं अगर 4 वोल्ट भेज रहा हूँ करंट यहाँ से वोल्टेज, तो यहाँ करंट कितना मिल रहा होगा, 2 एम्पियर मिल रहा होगा कि 3 एम्पियर मिल रहा होगा। इसके ऊपर रिलेशन कि एक ऐसी कौन सी थ्योरी होगी जिससे दोनों के बीच में कोई रिलेशन आ जाए, तो इसके ऊपर रिलेशन देखा, किसने देखा, वो ओम ने, किसने, जॉर्ज साइमन ओम ने, ठीक है। तो ये Ohms law क्या होता है, रिलेशन कैसा आया, वो सब अपन समझते हैं। तो ओम्स ने क्या करा, इन्होंने एक टेबल बनाई, एक टेबल में क्या करा इन्होंने, एक वोल्टेज और आई लिया, वोल्टेज आई, और यहाँ पे उसका रिजल्ट रखा, उसका रिजल्ट रखा, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको बेसिक ये भी बताया था कि वोल्टेज को काय में मेजर किया जाता है, किससे मेजर करते हैं अपन, तो वोल्टेज को मेजर करते हैं काई से अपन, वोल्ट मीटर से। काई से मेजर करते हैं, वोल्ट मीटर से, ठीक। एक और बेसिक, वोल्ट मीटर को कनेक्ट कैसे किया जाता है सर्किट के साथ, पैरेलल में। कैसे, पैरेलल में। पैरेलल तो समझते हैं ना, जैसे एक लाइन हो गई और उसके लाइन, एक लाइन के साथ अगर एक और लाइन कनेक्ट कर दूं मैं तो ये इसकी क्या हो गई, पैरेलल हो गई, ठीक है। और ऐसी करंट जो आई है, इस आई को आ, किसके द्वारा मेजर किया जाता है, तो एमीटर द्वारा। किसके द्वारा, एमीटर, ठीक है। और इसमें जो एमीटर कनेक्ट करते हैं सर्किट से तो कैसे कनेक्ट किया जाता है, सीरीज में। कैसे कनेक्ट करते हैं अपन, सीरीज में, ओके। तो एक मैं आपको सर्किट डायग्राम बना के बताता हूँ कि कैसे क्या कनेक्ट करते हैं इनको, है ना। तो जैसे मैंने आपके सामने डायग्राम बनाया, इस डायग्राम में देखिए यहाँ पर मैंने एमीटर कनेक्ट करा, तो एमीटर को इस पूरे सर्किट के साथ मैंने सीरीज में कनेक्ट कर रखा, मतलब जस्ट इसके बाद में आ रहा, पर बल्ब के साथ वोल्ट मीटर को मैंने पैरेलल कनेक्ट करेगा, इसके पैरेलल, ठीक है। तो ये तो क्या होगा पैरेलल, तो वोल्टेज हमेशा वोल्टमीटर को हमेशा सर्किट के पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, ध्यान रखिएगा, और एमीटर को सीरीज में। तो ये अरेंजमेंट कर रखा मैंने। तो ओम ने क्या करा, ऐसे अरेंजमेंट किया और उसने बार बार रीडिंग ली, किसकी, वोल्टमीटर की और एमीटर की। अपन घर पे देखते हैं ना अपने मीटर वगैरह, बोलते हैं ना घर पे करंट के मेजर करने के लिए बाहर मीटर लगा रहता है, आपने सबके घर बाहर देखा होगा आपने ब्लैक कलर का, तो वो भी एक एमीटर टाइप और वोल्टमीटर डिवाइस ही होती है, और एक तरीके से बोल सकते हो वो एमीटर ही है जो आपके घर के अंदर कितनी यूनिट खपत हो रही बिजली की, कितना मेजर करता है। तो ऐसे ही वोल्टेज को और करंट को मेजर करने के लिए दोनों डिवाइस लगाई जाती है। तो ओम ने क्या करा, एक सर्किट बनाया ऐसे सिंपल सा, बारी बारी से उसने क्या करा, प्रैक्टिकल देखिए, एमीटर की रीडिंग देखिए और वोल्टमीटर की रीडिंग देखिए। अगर कभी आप, आप इनके अगर पिक देखना चाहो कभी तो मैं आपके सामने ये पिक भी बता देता हूँ एमीटर और वोल्टमीटर के। देखिए ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है, लिखा गया ये वी, तो ये वोल्ट मीटर है, इसको क्या बोला जाता है, वोल्ट मीटर, जो वोल्टेज को मेजर करता है। किसको मेजर करता है आपका वोल्ट मीटर, वोल्टेज को, ठीक है। जहाँ पर आपको प्लस माइनस दिख रहे हैं, तो जैसे मान लो ये मैं लग रहा है बल्ब के, तो बल्ब के यहाँ पे प्लस और माइनस है, तो एक टर्मिनल प्लस वाला प्लस से कनेक्ट कर देते हो और नेगेटिव वाला नेगेटिव से, तो उसके अंदर कितना वोल्टेज होगा आप मेजर कर सकते हो। बोले आप घर पे किसी डिवाइस का वोल्टेज इस डिवाइस से मेजर कर सकते हो। ऐसे एक और डायग्राम दिख रहा है आपको एमीटर का, एमीटर में भी दिख रहा होगा आपको zero, fifty milli ampere, five hundred milli ampere, five ampere. तो वो डिवाइस के ऊपर ऐसे लिखा रहता है कि उसकी रेंज क्या है, तो उसको कनेक्ट करके अपन उनको मेजर कर सकते हैं कि उसके अंदर कितना करंट फ्लो हो रहा होगा, ठीक है। तो ये आपके एमीटर और वोल्ट मीटर के मैंने डायग्राम आपको बताया। तो ओम ने भी क्या करा, दोनों डिवाइस लिए, कौन सा, वोल्ट मीटर और एमीटर, और उसने एक्सपेरिमेंट करा। अब उसने कैसे एक्सपेरिमेंट करा होगा वो भी मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मैंने आपके लिए, और ये पूरा प्रैक्टिकल है, पूरा एक है आपका प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन है। जैसे आपको एक टेबल दिख रही होगी, ये आपकी बुक के अंदर दिख रही है सबको, जहाँ पर number of cell use circuit. तो ओम ने क्या करा, जब एक्सपेरिमेंट करा तो उसने बारी बारी से फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर ऐसे करके उसने फोर टाइप सेल लिए उसने, और एक बार बार हर एक का करंट और वोल्टेज उसने मेजर किया, और उन दोनों में रिलेशन क्या आ रहा उसने यहाँ पर रखा। रिजल्ट में क्या रखा उसने, वी और आई का रिलेशन यहाँ पर रखा, ठीक। उसने क्या करा, सपोज करो मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे मान लो उसने आ, ये वाली जो रीडिंग है मैं यहाँ बता रहा हूँ, जो सर्किट यूज़ करे उसने, सपोज करो उसने पहली बार जो है फर्स्ट बार जब सेल लिया और उसने सपोज करो एट वोल्ट का, कितने वोल्ट का, एट वोल्ट का आ, सेल लिया होगा सपोज करो, ऐसे अपन ओरली ले रहे हैं। और जब मेजर करा होगा तो मान लो करंट निकल के आ गया, कितना निकल के आ गया, फोर एम्पियर, कितना निकल के आ गया, फोर एम्पियर, ठीक है। यानी एट अपॉन या वोल्टेज एट और करंट कितना फोर अगर लेंगे तो कितना मिलेगा आपको, फोर टू ज़ा एट, यानी कितना मिल जाएगा, टू मिल जाएगा। ऐसे अपन ऑलरेडी देख रहे हैं कि ऐसा हुआ होगा और वास्तव में सही चीज़ है। ऐसे सेकंड अगर और उसने एग्जाम्पल लिया, जैसे मान लो ले लिया कि सिक्स वोल्ट लिया होगा, ठीक, और करंट निकल के आ गया होगा थ्री एम्पियर। अब वापस अगर सिक्स अपॉन थ्री देखेंगे तो कितना हो जाएगा, वापस टू आ जाएगा, कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक। ऐसे एक बार उसने मान लो ले लिया थ्री वोल्ट, कितना ले लिया? थ्री वोल्ट, ठीक। और करंट निकल के आ गया वन पॉइंट फाइव एम्पियर, तो वापस three upon one point five करेंगे, ये पॉइंट हटेगा तो ऊपर जीरो लग जाएगा, फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो वापस कितना आ गया? टू आ गया। तो ओम ने देखा कि ये जो रीडिंग थी ये बार बार क्या आ रही, सेम आ रही, हर बार टू टू, जैसे मेरे टू टू आ रहा है, उसने रीडिंग ली होगी तो हर बार कुछ ऐसा अलग रीडिंग आई होगी, लेकिन ये जो रीडिंग थी उसकी हर बार क्या आई, कॉन्स्टेंट आई। ये क्या आई, हर बार कॉन्स्टेंट आई, ये एक बार हमेशा फिक्स आई। ये टू थ्री अलावा कोई भी आ सकती है, लेकिन हर जगह ये रीडिंग सेम आई। जैसे मेरे टू टू आ रही है उसकी हो सकती है थ्री थ्री आई हो, या वन वन आई हो, या zero point one, zero point one, zero point one आई हो, लेकिन ये तीनों रीडिंग या फोर जो रीडिंग थी ये चारों रीडिंग उसकी क्या आई, सेम आई। तो जब इतना सारा उसने ओम्स ने देखा तो फिर ओम्स ने यहाँ से एक रिलेशन दिया। ओम ने यहाँ से क्या दिया, एक रिलेशन दिया। क्या रिलेशन दिया कि ये जो वोल्टेज है और ये आई जो है ये आपस में क्या होते हैं, एक दूसरे एक दूसरे के ऊपर क्या होते हैं, ये ये प्रोपोर्शनल होते हैं। क्या होते हैं ये, प्रोपोर्शनल। क्या होते हैं आपके, ये प्रोपोर्शनल होते हैं। और प्रोपोर्शनल सिंबल क्या होता है, ऐसे करके क्या होता है, ऐसा। अपने नाइन्थ में मैथमेटिक्स के अंदर एक क्वेश्चन भी किया था फोर्स वाला, मैंने उसमें वहाँ बताया था कि फोर्स प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस के ऐसा कुछ करके, तो ये प्रोपोर्शनल का सिंबल आपका। तो ओम ने क्या रिलेशन दिया कि जो वोल्टेज होता है ये प्रोपोर्शनल होता है किसके, करंट के। कैसे, मतलब जैसे अभी हमने यहाँ पे फोर एट लिया था, क्या लिया था, एट, तो एट के प्रोपोर्शनल में क्या आ रहा था, फोर आ रहा था। या सेकंड रीडिंग ली मैंने सिक्स ली थी तो कितना आ रहा था, थ्री आ रहा था। या फिर हाँ, जब थ्री लिया था तो कितना आ रहा था, वन पॉइंट फाइव आया था। और साथ में प्रोपोर्शनल में क्या आ रहा था, टू मल्टीप्लाई, यहाँ पर भी टू मल्टीप्लाई, यहाँ पर भी टू मल्टीप्लाई। देखिए ये दोनों सभी आपस में इक्वल कब आ जाएंगे, देखिए एट ऐसे जैसे ही टू टू सब जगह आ रहा था, टू फोर जा एट, ऐसे यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स, ऐसे थ्री फिफ्टीन टू जा थर्टी तो थ्री हो जाएगा। तो सब जगह ये जो टू टू था ये सब जगह क्या आ रहा था, इक्वल आ रहा था। तो इसी को उसने क्या नया नाम दिया कि ये क्या होगा, वोल्टेज जो है, यानी ये जो वोल्टेज की रीडिंग है ये करंट के क्या होगी, प्रोपोर्शनल में होगी। समझ आ रहा सबको? ये आपका किसका लॉ है, Ohms law है, ठीक है। किसका लॉ है आपका, Ohms law. क्लियर। तो इसको अपन बोलते हैं Ohms law, यानी वोल्टेज जो है किसके प्रोपोर्शनल होगा, करंट के प्रोपोर्शनल में होगा, ये ओम्स ने बताया, ठीक है। तो फिर इसके लिए एक और नई डेफिनेशन मैं बता सकता हूँ आपको, वास्तव में लिखना क्या होता है Ohms law के अंदर, नई डेफिनेशन उसने क्या दी व्यवस्थित, तो बताता हूँ मैं। तो वो डेफिनेशन यहाँ लिख रहा हूँ मैं, यहाँ पर देखिएगा। तो अपन लिख सकते हैं क्या, then it state that that the potential difference across the circuit across the circuit is, यानी जो पोटेंशियल डिफरेंस था सर्किट के अक्रॉस, किसके सर्किट के अक्रॉस, ये जो सर्किट था ना आपका, इसके अक्रॉस ही है। यहाँ पर देखिए तो सर्किट के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, और पोटेंशियल डिफरेंस को मैंने कल बताया था क्या था, वोल्टेज। तो पोटेंशियल डिफरेंस यानी अक्रॉस वोल्टेज जो है across the circuit is directly proportional to the current flowing in the circuit at constant, ये लाइन लेना जरूरी, कांस्टेंट टेम्परेचर, एक फिक्स टेम्परेचर पे जो है ये जो यहाँ से इंपॉर्टेंट लाइन कि जो पोटेंशियल डिफरेंस we जो है, वोल्टेज जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, करंट के, एक कांस्टेंट टेम्परेचर पे। ये आपको किसका लॉ है, Ohms law है, ठीक है। तो यहाँ से आती है Ohms law की डेफिनेशन वास्तव में हो जाती है। फिर अब यहाँ पर ये जरूर लिखेंगे, अगर अब इसको और आगे बढ़ाऊँ मैं, अब फिर वापस एक और चीज़ कि वी और आई तो प्रोपोर्शनल चलो आ गए, ठीक है, पर अब ये जो बार बार ये जो टू टू कॉमन निकल के आ रहा था, ये सब जगह जो टू टू कॉमन निकल के आ रहा था, इसको ओम्स ने क्या नाम दिया, ये जो टू टू सब जगह कांस्टेंट जो आ रहा था, इस कांस्टेंट को क्या नाम दिया उसने, तो इस कांस्टेंट को ओम्स ने एक नया नाम दिया और उसको बोलते हैं अपन रेजिस्टेंस। क्या बोलते हैं इसको, रेजिस्टेंस। क्या बोला जाता है इसको, रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस आपको मैंने अभी बताया था ना सिंबल में कि ये मैं आपको आगे बताऊंगा अभी। हाँ, तो ये कौन सा, ये वाला रेजिस्टेंस आपका कौन सा, इसको सिंबल रेजिस्टेंस का ऐसा आर। तो ये जो ओम्स ने दिया था उस रेजिस्टेंस को ऐसे शो किया जाता है, यानी ये जो कांस्टेंट वैल्यू होती है आपका रेजिस्टेंस, ये आर, और इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका कैसे, ऐसे करके रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। ये आपका रेजिस्टेंस, यानी अब अगर वास्तव में देखें तो इसको और एक लाइन और बढ़ा के लिख सकते हैं अपन। क्या लिखेंगे कि वे तो ऐसे कैसे ही, और अगर ये प्रोपोर्शनल का सिंबल हटता है, ध्यान रखिएगा, तो इक्वल का साइन, और यहाँ क्या लगेगा, कोई ना कोई कांस्टेंट, और उस कांस्टेंट को क्या नाम दे दिया, आर। जो बार बार यहाँ हर जगह का कांस्टेंट आ रहा था ना टू टू, उसको क्या नाम दे दिया, आर, और ये आई एज it is, ठीक है। जब ये प्रोपोर्शनल सिंबल हटता है तो कोई ना कोई कांस्टेंट आता है यहाँ पर, वो आर क्या होगा आपका, रेजिस्टेंस हो जाएगा, और ये आई, ये आपका Ohms law का परफेक्ट एग्जाम्पल हुआ, और ये आपका नया फार्मूला भी बन के आया। अब यहाँ पर लिख लेंगे कौन क्या है यहाँ पर, तो लिखा देयरफॉर we जो है, वी क्या होगा आपका, वोल्टेज, ठीक। ऐसे ही आई क्या है आपका, तो आई है करंट, और ऐसे आर क्या है आपका, तो आर हो जाएगा रेजिस्टेंस। क्या हो जाएगा आपका, रेजिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका पूरा Ohms law की व्यवस्थित डेफिनेशन हुई। तो आशा करता हूँ कि Ohms law आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। तो आपकी बुक में Ohms law के ऊपर कुछ बेसिक वगैरह जो मैंने पढ़ाया इतना सारा है। अब आप अगर Ohms law को व्यवस्थित लिखना चाहो तो कैसे लिखोगे, तो पहले तो स्टार्टिंग यहाँ से, कहाँ से, इन 1827 से लेकर कहाँ तक, आ, यहाँ तक लिख देना। कहाँ तक लिख देना बोले, आ, बोले तो वैसे मैं आपको पूरा पिक भेज दूंगा। तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक और फिर नीचे तक ये पूरा व्यवस्थित बना देना। तो ये पूरा आपका Ohms law की डेफिनेशन हो जाएगी, यहाँ से लेकर इसके नीचे तक जो दे रखा है मैं आपको पिक भेजूंगा, या आपकी बुक में देख लेना एक बार। तो यहाँ नीचे तक जो फार्मूला है पूरा, और फिर ऐसे करके पूरा व्यवस्थित शो कर देना। तो ये फाइव मार्क्स का क्वेश्चन बनता है आपका, जब पूरा एक्सपेरिमेंट आता है, या फिर अगर केवल एग्जाम्पल्स नहीं पूछे पूरा और केवल थ्योरी थ्योरी लिखिए तो उसका टू मार्क्स में इतना सा बनेगा, जो मैंने आपको पूरा अभी ये पूरा ये लिख के बताया। ये पूरा व्यवस्थित Ohms law की डेफिनेशन हो जाती है, ठीक है। या बुक में लिखना चाहो तो बुक में अगर बड़ा बनाना चाहो अच्छे से तो फिर ये पूरा वैसे तो है।
और ये तो आपका Ohms law पूरा हुआ। अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक में अपन मिलेंगे नए वीडियो के साथ। तो आज के टॉपिक में अपनों ने एक तो सर्किट डायग्राम के बारे में समझा और एक और Ohms law के बारे में समझा। तो अब अच्छे से अपनी जो बुक है या आपके पास जो भी मटेरियल वगैरह हो उससे Ohms law के बारे में पढ़िएगा, आपको अच्छे से सब समझ आ जाएगा। और अगर कोई डाउट लगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और हाँ, सभी वीडियो देखने के बाद लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि और भी जो आ, जिनको पढ़ाई का ये सुविधा नहीं मिल पा रही हो तो भी उसका लाभ उठा पाए। और एक और चीज़ कि पढ़ाई का तरीका जो है समय के साथ क्या हो रहा है, चेंज होता जाता है। अब जो परेशानी है अपनी अभी इस कंडीशन के कारण अपन आज क्या घर पे पढ़ रहे हैं। मैं आपको एक छोटा सा एक एग्जाम्पल बताता हूँ कि स्टडी जो है समय के साथ क्या हो रही है, थोड़ी सी परिवर्तित हो रही है। स्टडी भी क्या हो रही है, थोड़ी सी चेंज हो रही है। पुराने ज़माने की बात करें तो पुराने ज़माने में जो ऋषि महर्षि होते थे, तो पहले क्या होता था, राजा महाराजा या जो भी बच्चे होते थे तो पढ़ने के लिए कहाँ जाते थे, इन अपने बच्चों को कहाँ भेजते थे, ऋषि महाराजा के पास भेजते थे। फिर थोड़ा समय चेंज हुआ, फिर धीरे धीरे सभी जो फैमिली वाले लोग हैं, परिवार वाले लोग, वो कहाँ भेजने लग गए, उनको गुरुकुल भेजने लग गए, ठीक है। यहाँ पर बच्चे जो है पूरे एक छोटी एज मतलब फाइव से लेकर फोर्टीन ईयर तक पढ़ते थे गुरुकुल में। फिर क्या हुआ, थोड़ा सा समय चेंज हुआ तो फिर एक टाइम बाद वो दो से तीन साल या चार से पाँच साल एक लिमिट में अंदर वो पढ़ने लगे। फिर धीरे धीरे और समय चेंज हुआ, फिर धीरे धीरे क्या खुल गए, स्कूल वगैरह खुल गए। स्कूल में फिर क्या होता है, बच्चा रहता तो घर ही है और बस स्कूल जाता है पढ़ाई करने के लिए और वापस वापस रिटर्न आ जाता है, ठीक। थोड़ा सा क्या हो रहा है, परिवार सिकुड़ता जा रहा है। और आज ऐसा समय आ गया कि अपन कहाँ बैठे हैं, घर पर, और स्टडी भी कहाँ कर रहे हैं अपन, घर पर ही कर रहे हैं। तो ये क्या हो रहा है, पढ़ाई का थोड़ा सा वे समय के साथ क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। पर इसको अपन अन्यथा नहीं ले और अपने को तो ऐसा नहीं सोचना है कि स्कूल में जाएंगे तो ही पढ़ाई करें, जब स्कूल लगेंगे तो अपन पढ़ाई करेंगे करेंगे, लेकिन अभी अगर घर पे बैठे तो अपन घर पे सही अच्छे से पढ़ाई करें। मैं आपको समझा रहा हूँ ना, या समझ आ रहा होगा आपको कि समय जैसे जा रहा है अपना पढ़ाई का क्या हो रहा है, धीरे धीरे एक तरीके से जो पूरा ओपन था मार्केट वो क्या हो रहा, थोड़ा सा बाउंडेड हो रहा, वो थोड़ा सा कवर्ड हो रहा, धीरे धीरे पैक होता जा रहा है। लेकिन नॉलेज जो है अपना वो तो क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो नॉलेज तो अपना क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो पढ़ाई के जो तरीके हैं वो बदल रहे हैं। तो इन नए तरीकों के साथ अपने को तालमेल बिठा के अपनी लाइफ को अच्छे से आगे बढ़ाना है। तो सभी अच्छे से पढ़ाई करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।